दोस्तो नमस्कार मैं मुकेश कुठारी आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो अभी पिछली बार हमने एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर हमने यह बताया कि किस तरह से जो लोग पर्चेजर की स्रेड़ी में आते हैं कितना बड़ा फाइदा ले सकते हैं आर्शियम के जो अबडेट प्लान में जो अबडेट प्लान आज यानि 25 को सुबह 9 बजें टीसी जी के द्वारा टीसी चाबडा जी के द्वारा दिखाया गया जो एक मई से लागू होने वाला है उसके बारे में पर्चेजर को क्या benefit है मैंने आपको उसके बारे भी जिकर किया लेकिन उसक चोटी सी स्लाइड सी मिस्टेक रह गई है उसको आप फड़ा करेक्ट कर लें क्योंकि वीडियो को करेक्ट करना भी वेरे संभव नहीं हो रहा है तो वहां पर मैंने यह बोल दिया था कि अगर एक बार आप परचेज क्लब में पहुंच गए और पचास जार पीवी आपने बना लिया तो उसके बाद जो भी परचेज करेंगे उस पर आपको 10% मिलेंगे तो यहाँ पर करेक्शन करना है एक बार क्लब में पहुंच गए तो मीनिमम परचेज आपकी 1500 पीवी होनी नहीं चाहिए जिवन फाइदा आपको 500 रुपे परमन का मिल सकता है दोस्तों यह उस लेवल की तरफ जहांपर सबसे जादा लोग आर्टियम में स्टे करते हैं सबसे जादा लोग आर्टियम में लगे वह रूट लेवल जिसे हम वाइटल लेवल करते हैं यह तो वाइटल के हमारे जो लेवल होते हैं वह बिगनर, Starter, Opener, Eagle, Runner, Winner और स्टार होता है लेकिन इस में इस updated plan में वो लोगु का ध्यान रखा गया है जो फिल्ड में आ चुके हैं और income के लिए करियर के लिए इस business को करना चालू कर दिया है तो यहां पर इस plan में ध्यान रखा गया है कि opener से ही वो level लिए गया है क्योंकि उससे नीचे income बहुत जादा छोटी आती है तो उसमें बहुत जादा attractive नहीं रहने वाला तो यहां पर opener से लगाकर starter की पिन को लिया गया है तो opener पर एक point eagle पर दो point runner पर तीन point winner पर चार point और star पर पांच point यानि एक दो तीन चार पांच अलग अलग स्रेणी में point मिलेंगे अब मैं एक example create करता हूँ कि यह जो 2% पैसा vital के लिए reserve किया गया है वो केसे count होगा हम यह मान लेते हैं किसी मेने का यानि माई मेने का turnover 100 करोड का PV का है 100 करोड यह 100 करोड में इसलिए बोल रहा हूँ कि समझने में आसा नहीं रहेगी तो 2 करोड रुपे हमें vital level पर बाटने हैं यानि vital level में जो भी लोग है उनके पास अब जो income आती है उससे 2 करोड रुपे एक्स्ट्रा आने वाले हैं अब इसको सीधा calculate करें कि किसी एक मेने में यानि माई मेने में हम example के रूप में मान लेते हैं मैं कोई दावा नहीं कर रहा है वादा नहीं कर रहा है लेकि मैं example के रूप में आपको system को समझानी कोश्च कर रहा हूँ opener में अगर 4000 आदमी है माई में eagle में 2000 है runner पर 1500 है winner पर 1000 है और star पर 1000 है तो यहां पर total point कितने हुए देखना पड़ेगा तो opener पर एक पॉइंट है और 4000 आदमी है तो total point 4000 हुए इगल पर 2000 आदमी है और 2000 इन्टो 4000 पॉइंट हुए रनर पर अगर 1500 आदमी है और तीन पॉइंट है तो 1500 इन्टो तीन total point 45 हुए winner पर अगर 1000 आदमी है total point 4000 है तो 4000 इन्टो एक चार इन्टो एक चार इन्टो एक हजार यानि total 4000 point हुए च्टार पर अगर total 1000 आदमी है और 5 point है तो 1000 इन्टो 5000 पॉइंट हुए इन सारे point की total की जाए तो 21500 point होते है 21500 point हुए total turnover 100 करोड 100 करोड का 2% 2 करोड 2 करोड में अगर 21500 का अगर आप भाग देते हैं तो एक point की value आजाती है 930 रुपीज 930 रुपे हाँ जी हाँ दोस्तो 930 रुपे हालाकि मैं यह वादा और दावा नहीं करता आपसे लेकिन मैंने जो जो calculation की है as for my view यह company का view नहीं है लगबग एक point की value 600 से 1000 रुपे के 20 में आने वाली है 600 से 1000 रुपे के 20 में आने वाली है और 600 से 1000 रुपे की अगर value आई तो आपकी level किस तरह से बढ़ेंगे आप सोच भी नहीं सकते मैं है कि example create करके बताता हूं अभी opener को लगबग 2100 रुपे की इंकम आती है साथ सो पचास रुपे से इंकम बढ़ जाएगी यानि लगबग 34 परसेंट का इंकम में इजाफा होने वाला है अगर eagle की बात करें तो 22-23 की इंकम आती है अब 1500 से और बढ़ जाएगी runner की लगबग 3,000 से और बढ़ जाएगी स्टार की बात करें तो लगबग 24-25 रुपे और बढ़ जाएगीaji यानि जो भी बड़ी वी इंकम है उस पेशा आपको उसी मेने मिल जाएगा और आधा पेशा आपको साल के एंड में मिलने वाला है अगर इसकी सबकी टोटल करें तो आप बहुत अच्छी एक अच्छी सी बाइक अपने बिजनस के लिए खरीच सकते हैं और किसका जुगार करने के जुरूत नहीं है वो भी आपको 26 से लगा कर 34 परसेंट को फाइदा वाइटल लेवल वालों को होने जा रहा है लेकिन यहां पर दो चीजों को बहुत अच्छी तरह से ज्यान जाने जारूँगी है वो इस वाइटल ग्रोथ बोनस को प्राप्ट करने के लिए मीनिमम परचेज हर मैने 1500 पीवी जरूरी है अ क्योंकि जो कमिशन अभी है वही कमिशन पहले था क्योंकि जो स्लेब है उसमें डिफ्रेंस के परसेंटेज सेम तू सेम होने की वज़े से कमिशन में कोई फरक बिल्कुल भी नहीं पड़ा है और आपको निशरूप से पॉइंट की वेली से बढ़ा तो आपको इस कलब में यानि एडिशनल बोनस प्राप्त करने के लिए 1500 पीवी हर महने पर्चेज करना जरूरी है और दूसरी बात कि अगर आपको यह पॉइंट महने टू महने हर महने लेने हैं तो आपको अपने लेवल को मेंटेन रखना पड़ेगा जी हां सिर्प लेवल को मेंटेन रखने से क 30,000 का बिजनिस है तो अगले मेंने इस पॉइंट को लेने के लिए इगल तो मिंटेन करना पड़ेगा 30,000 का बिजनिस को प्लस करना पड़ेगा वो 30,000 एक भी हो सकता है 31,000 भी हो सकता है 32,000 भी हो सकता है 35,000 भी होगा एक बार जो भी लेवल आपने हासिल कर गिया तो दू मचने वाला है और अगर किसी भी तरह का और प्रश्णा आपको करना है तो कमेंट में आप बताना मैं फाइनल एक वीडियो बनाऊंगा जिसके अदर सारा आपको क्लियर कर दूंगा मुकेश कुठार के इस यूट्यूब चैनल पर आप बने रहें जिन लोगों ने सबस्क्रा के बारे में नई रहना वाला है बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने बहुत तरह से मेरे को मोटिवेट करके इस वीडियो बनाने के लिए प्रेवित किया बहुत-बहुत